असलाम वालेकम दो महीं ने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी अबाउट मैंने उसको एज़ा गाइड बनाया था वहलों के लिए जाना चाहते हैं लेकिन क्यूंकि मैंने उसको व्लॉग की सुरुत में बनाया था तो बहुत सारी बहुत सारी क्वेस्टेंस पूछे मुझे बहुत सारे कॉमेंट्स आये फिर मुझे लगा कि इस पे एक सेपरेट वीडियो बननी चाहिए तमाम मिलिटरी कॉलेजे में जाने का एक ही तरीका कार है यह नहीं कि मिलिटरी कॉलेज जैलम का अलग है मरी का अलग है सुई का अलग है नई तमाम का एक ही पेटरन है और तमाम का एक ही तरीका कार है हाँ यह बात है कि टेस्ट की डेट्स अलग होती है किसी के पहले है किसी के बाद में है उसकी वज़े यह है कि अक्सर लोग या तो दो college के लिए apply करते हैं या तीन colleges के लिए apply करते हैं ताके ख़दानाखवास्ताब वो एक में न आवे तो दूसरे में चले जाए दूसरे में न उआ तो तीसरे में चले जाए लेकिन अगर तमाम colleges का टेस्ट एगी दिन पे होगा तो उनके लिए नमुम्किन होगा कि वो तमाम colleges के लिए अप्लाई कर पाएं military colleges में या तो आप 8 class के लिए अप्लाई कर सकते हैं या आप first year के लिए अप्लाई कर सकते हैं मैं क्यों नी जा रहा ? वो मैं आपका आखरने बताऊगा के यह वीडियो पहले स़रोरी है मिरिटी कॉलिज में जाने के लिए आपके पास 3 जोरी स्टेप्स होती नमल 1 इंट्री टेस्ट इंट्री टेस्ट देने के लिए आप उकराने होती है र्जिस्ट्रेशन Online registration आप इस तरह कर सकते हैं कि आपने जिस college के लिए भी apply किया आप उसकी official website बजाएं महांसे form fill करें, submit करें fee bill submit करें और बागी कुछ steps होते हैं आपको साथ साथ guide करेंगे आप भूभी कर लें तो registration हो जाने के बाद आपके पास एक form आएगा जिसके लिए आपकी picture होगी आपका नाम होगा सारी information होगी आपने कहा test देने किस वक्त देने कब देने आपको क्या क्या चीज़े चाहिए सारी information होगी तो entry test की त्यारी के लिए आपको पढ़नी होती है पंजाब बोट की books first year, A class दोनों के लिए पंजाब बोट की books है और एक मस्ता जो अकसर लोग को पेश आता है मुझे ही पेश आया था इस तरह मैं APS मठता हूँ तो मेरी स्कूल की books Oxford की है और कॉलेज के लिए मैं पंजाब बोट की books पढ़ रहा हूँ मतलब साड़ा टेस्ट बहुत असान है अगर आपने पहला स्टेज कर लिया तो आपने पहला स्टेज कम्प्लीट कर लिया अब आते हैं दूसरे स्टेज की तरफ इंटर्वु लोग इंटर्वीव से पहले होते हैं intelligence test बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं बहुत सारे लोग टेंशन लेते हैं तो टेंशन लेनी कोई जोर होती हैं बहुत असान होते हैं सिर्फ में से क्यों होते हैं अब आप एक्जामपल लेता हूं ए एज फादर ऑफ बी बट बी इस नॉट द द शन ओफ ए ए बी का बाप है लेकिन बी ए का बेटा नहीं बेटा नहीं है तो क्या बेटी है ना बिल्कुल इस द directions होते हैं बहुत असान होते हैं लेकिन थ्रिकी होते हैं आप खोड़ा सोचना पड़ते है अक्सर लोग confused इस वजह से होजाते हैं कि 다음, काम होते हैं और questions जाधा होते हैं 20, 2-5 minutes होते हैं और तखीव 60 कितने questions होते हैं अकसर लोगों को लगता है कि हम नहीं कर पाएंगे तो भाई आप कर पाओगे, मैक्सिमम 15 मिन्ट लगते हैं, या अगर बहुत मुष्किल टेस्ट लगते हैं, उससे जादा नहीं लगते हैं, और मैं आपको रिकमेंट करना कि जो क्वेस्टन नहीं आता ना, स्किप करें, अगले पर जाएं, क्योंकि पहला क्वेस्टन, आखरी क्वेस्टन, बड़ा क्वेस्टन, छोटा क्वेस्टन, मुष्किल क्वेस्टन, असान क्वेस्टन, तमाम के एक ही मार्क्स होते हैं, यह नहीं कि पहले के जादा हैं, को फिल कर लेना अब हम बात कर लेते हैं इंटरेव्य की सबसे पहले मैं आँँगा ड्रेसिंग पे तो ड्रेसिंग के अंदर आप कोशिच कीजिजीगा कि आप कोई पास हो पहने ले तो यह ज़्यादा बैतर है टी-शिट्स वगएरा इसलिए नहीं बैतर कि एक तो इसका ने इंटरेव्य देते कैसे हैं सही है लेकिन अगर है तो कोशिच कीजिए इस किताब में लिखा कि फर्ज है नहीं है तो ना पहनो है तो पहन लो अब हम बात कर लेते हैं what really matters in the interview क्या क्या चीजी ज़रूरी है तो मैं आपको चार चीज़े बताऊंगा सबसे पहले जीज चीज आपको confident रहने है गपरानी कि आपको कोई जरूरत नहीं है stay confident आपको सच बोलना है आप कहादे मुझे यह आता है मुझे वो आता है और जब आपसे वो पूछे तो आपको आता कुछ ना हो जो आता है बता दे आता है जो नहीं आता बता दे नहीं आता लेकिन आपको सच बो वो करेंगे just to check you, लेकिन आपको, मतलब, you know, business means business, आप interview के लेंगे, आप interview दे, आप मजाक ना करें, उस वक्त आप मजाक कर लेंगे, लेकिन फिर पूरी जिंदगी लोग आपका मजाक बढ़ाएंगे, और हाँ, ऐसा मोमेंट भी आ सकते हैं, कि आप से नहीं होगा, क्यों कॉलेज आ रहे हैं, फजूल कॉलेज है, तुम फजूल ही है, उस वक्त भी आपको घबराना नहीं है, just do it to check you, तो tension लेनी, stay calm, और ये बात समझना बहुत जरूरी है, कि आपको confident रहना हैं आपको, not overconfident, बहुत होती ही जीज ये, कि आपको interview अपनी direction में मोड़ने है, कैसे मैं बताता हूँ, like उनने आप से पूछा कि आपकी hobby कै, आपने का मेरी hobby book reading है, उनने का आप किस तरकी books पढ़ते हैं, आपने बता दिया, कोई से एक book का नाम बता दिया, फिर पूछते हैं, इसके writer का नाम है, आप चुप, आपको नहीं आता, तो फिर गड़बर आती है, फिर मसला बन जाता है, लेकिन अगर आपको book का नाम भी आता है, आपको writer का नाम भी आता है, आपको summary भी आती है, आपको main highlights भी आते हैं, त कि ये आपके लिए अपने rights में मोड़ना बहुत जरूरी है, मोड़ दिया तो, best of हम बात कर लेते हैं, कि आपने interview देना कैसी है, तो आपने दरवाजा करक्ट आया, अंदर गे, सलाम किया, उनने बैठने का, आप बैठ गे, तो वहाँ पे युजली तीन लोग बैठे होते ह चाल भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, तो एक commandant जिनने आपसे interview लेना है, एक psychiatrist और एक और पता नहीं कौन मों को जांगा नहीं है, तो सबसे बने हो आपको कहींगे, introduce yourself, introduction का पूछेंगे, तो confused ना होने के लिए बेस तरीका ही है, कि आप interview से एक राद पहले introduction लिखें, पांच दस बार पढ़ें, ताकि आपको अंदाजा हो जाए, और आपको confused ना हो, उसके बाद वो आपसे आपका favorite subject पूछेंगे, तो आप वही बताईगे जो आपको आता है, जो पसंद है, बेशर कोना पताईगे, जो आपको आता है, आप वही बताईगा, उसके related questions पूछे आपको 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 आपक कभी किसके लड़ाई हुई है, कैसी लड़ाई हुई है, इग्नोर कैसे करते हो, मारा, ये कुछ सा के सवाग पुछते हैं, आपको mentally check करते हैं, आपको एक चीज़ जैन में याद रहती है, कि आपको positive रहना है, negativity शोनी करनी, अगर उनको पतस लिए कि आपके अंदर negativity है, फिर बहुत मसला हो सकते हैं, आप पाकिस्ता ने खिलाप शीज़ हो जाएं, तो भाई, फिर क्या वह आप क्यों रखेंगे, तो भाई, negativity शोनी करनी, negative side प्री जाना, positive रहना है, लेकिन अगर आपकर negative हो के ना, तो बस फिर समझे कि काम खतम, और बागी कुछ नहीं होता है, होते हैं, चेकप अगार होते हैं, और it depends, अगर आप छोटे शहर में हैं, तो फिर तो आपका आपका आप सो जाएगा, मेरे सबसे बड़े भाई का तक्रीबन 2-3 दिन में हुआ था, वो सेलकोट में थे, फिर उसके बाद एक और भाई का एक दिन में हुआ था, मैं असलाब कुछ कह नहीं सकता, और हाँ बाइदे भी हाथ पे अगरा कट वागएरा तो मतलब हाथ पे कट वागएरा प्लीज कुछ इस तरह ना कीजिएगा, क्योंकि जब आपका साइटर्स साथ वो चेकप होते हैं, तो मसला बन सकते हैं, तो हाथ पे कट वाएरा या इस तरह क्यों नहीं जा रहा हूं, तो इसी मेरे पहले से महाँ दो बाइप पटते हैं, तो आई थाट के मैं कुछ यूनीक करता हूं, और आप सोच रहें कि मैंने टेस्ट क्यों दिया, तो जस्ट टू प्रूव मैसेल्फ, ताकि मैं जहन में यह ना हो कि आप नहीं जा सकते हैं, ज थैंक यू फर वाचिंग, पीस, आलाफ विस